नमस्कार साथियों साथियों सर्दियां आने वाली हैं और सर्दियों में सबसे ज़्यादा बाल झड़ना और ड्राई स्किन की समस्या होना आम है। इन समस्याओं में लोग आपको तरह तरह के नुस्खे बताते हैं, ये करो वो करो, ये शैम्पू इस्तेमाल करो, ये वाली क्रीम स्किन के लिए बेहतर है। लेकिन इन सभी मार्केट प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करने से पहले इसके साइड इफ़ेक्ट होना बहुत ही ज़्यादा माने जाते हैं, यानी कि इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन साथियों, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम आपकी इसी समस्या का समाधान लेकर आए हैं। इन दोनों समस्याओं में फिश ऑयल सबसे बेस्ट उपाय है। लेकिन इस तेल का इस्तेमाल कैसे करना है और ये किस तरह से बालों और स्किन में फायदेमंद है, इन सब बातों को जानना बेहद ज़रूरी है और इन सभी सवालों का जवाब हम लेकर आए हैं। तो चलिए साथियों, शुरू करते हैं आज की वीडियो का सिलसिला। साथियों, मेरा नाम है समर और आज मैं आपको फिश ऑयल इस्तेमाल करने से होने वाले फ़ायदों के बारे में बताऊंगी। साथियों, फिश ऑयल स्किन हाइड्रेशन के लिए बेहद असरदार है। मछली में मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड बेहद हाइड्रेटिंग होते हैं। वो पानी की कमी को रोकने के लिए स्किन बैरियर का काम कर सकते हैं। अगर स्किन पर किसी स्थान पर ड्राई पैचेस हैं तो इसका उपयोग करना सबसे अच्छा होता है। आंखों के पास या चेहरे पर काले धब्बे हैं तो फिश ऑयल से फायदा मिल सकता है। साथ ही फिश ऑयल सप्लीमेंट लेने पर सूजन, सूखापन, लालिमा और खुजली के लक्षण भी कम हो सकते हैं। ये सोरायसिस को भी कम कर सकता है। दोस्तों, फिश ऑयल स्किन टैनिंग में भी काफ़ी मददगार है। मछली के तेल की सूजन रोधी गुण एक्जिमा, सनबर्न या सामान्य रूप से संवेदनशील स्किन सहित सूजन वाली स्किन की समस्याओं को कम करने में मदद कर सकते हैं। एपिडर्मल सेल बैरियर को ठीक करने, स्किन की ताकत बढ़ाने और स्किन में डी एन ए के नुकसान को कम करने में मदद करते हैं। साथियों, अगर फिश ऑयल की अगले फायदे की बात करें तो ये आपके घाव को जल्दी ठीक करने में काफ़ी हद तक मदद करता है। स्किन पर छोटा मोटा कट या खरोच लग गई है तो थोड़ा सा मछली का तेल लगाया जा सकता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड घाव को जल्दी भरने में मदद करते हैं। इसके क्रोनिक अल्सर और अन्य स्किन घाव के उपचार में भी काफ़ी हद तक सुधार हो सकता है। दोस्तों, अब मैं आपको फिश ऑयल के इस्तेमाल करने का अगला फ़ायदा बताती हूँ। साथियों, फिश ऑयल में मौजूद ई पी ए शरीर के यू वी किरणों से आंतरिक सुरक्षा को बढ़ा सकता है। सनस्क्रीन के समान ये सूजन रोधी होता है। ये सनबर्न से होने वाले नुकसान को ठीक करने में मदद कर सकता है। सूरज से प्रेरित डी एन ए नुकसान के संकेतों को कम कर सकता है। साथ ही ये फोटो एजिंग के संकेतों को कम करने में मदद करता है। साथियों, अभी मैंने आपको फिश ऑयल केवल स्किन के लिए बताया है। दोस्तों, अब मैं फिश ऑयल बालों के लिए बताती हूँ कि ये बालों को मजबूती देने में किस तरह से काम करता है।
आपको बता दें दोस्तों, फिश ऑयल की गंध के कारण इससे सिर की मालिश नहीं की जा सकती। इसकी बजाय मछली के तेल का सप्लीमेंट लिया जा सकता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड के मॉइस्चराइजिंग गुण का लाभ बालों को मिलता है। फिश ऑयल में सीबम बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है क्योंकि ये बालों को ग्रो में मदद करता है। इससे बालों के स्वास्थ्य में यकीनन सुधार होता है। साथ ही बालों में रूखापन, डैंड्रफ और बाल कमजोरी को दूर करने में मदद करता है। साथियों, सर्दियों में अपनी स्किन और अपने बालों का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। उनके लिए आपको किसी महंगे प्रोडक्ट्स और दवाओं की ज़रूरत नहीं है। घरेलू नुस्खे ही आपके लिए सबसे बेस्ट है। तो चलिए साथियों, आज की जानकारी का सिलसिला यहीं ख़त्म करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे जल्द ही किसी न किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए समर को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।